खाम नहीं ने बंकर से आदेश दे दिया है कि इरान दो लाख मिसाइलों और रॉकेट से इसराइल पर हमला करें। इरान इतनी बुरी तरफ से बुखला गया है कि उसने 57 मुस्लिम देशों से अपील की है कि वो इसराइल से जंग को तयार हो जाएं। इधर प्रधान मंत्री नेतन याहू ने साफ कह दिया है कि अगर इरान ने हमला किया तो इरान में ऐसी कोई जगा नहीं होगी जहां इसराइली हमले ना करें। इरान का एलान अब जंग लड़ेंगे 57 मुस्लिम देश। 32 साल तक हिजबुल्ला का चीफ रहा 64 साल का हसन नसलला मारा जा चुका है। लेवनान से लेकर इरान तक नसलला की मौत पर 5 दिन तक का मातम मनाया जा रहा है। इस बीच इरान के सुप्रीम लीडर अली खामने को गुप बंकर में पहुँचा दिया गया है। इरान को डर है कि नितन्याओ के निव ओडर अपरेशन के तहट का इसराइली सेना इरान के सुप्रीम लीडर खामने को भी नरसलला की तरह मार सकते हैं। हालात ये हो गए है कि इरान ने अब इसलाम के नाम पर मुस्लिम काट खेलने की कोशिश की है। इरान अब पूरे मिडल इस्ट और अरव वल्ड में ये डर पैदा करने की कोशिश कर रहा है कि आज इसराइल हिजबुला को तवा कर रहा है कल इरान को परवात करेगा और फिर किसी और मुस्लिम देश को इसराइली सेना तवा करेगी। इसलिए बहतर है कि सवी सतावन मुसलिम देश मिलकर इसराइल से जंग में मुकावला करें लेकिन सवाल उड़ता है कि क्या सतावन मुसलिम देश मिलकर इसराइल पर हमला करने की हिम्मत दिखा सकते हैं। हम आपको हमास हिजबुल्ला हूती और एरान से जुड़ी इस ख़वर में ऐसे हैरान और दिल्चस करने वाली जानकारी देने जा रहे हैं जहां आपको पता चलेगा कि इस्राइल ने कैसे जवर्दस्त हमलों से लेकर इरान के इस्लामिक जंग की धजियां उड़ा कर रख दी है हिजबुल्ला चीव नसल्ला के मारे जाने के बाद से इरान हिजबुल्ला की बुरी तरह से किरिकिरी हो रही है हिजबुला चीफ हसन रसला की लाश हमला होने के 20 घंटे बाद मिल पाई है तब जाकर हिजबुला ने उसकी मौत की पुस्ती की है इस्राइली फाइटर जेट ने 80 टन बमों से धमाके किये थे जिसकी वज़ा से लाशों के चीतरे उड़ गए थे इधर इजबुला चीफ से लेकर हिजबुला के 17 टॉप कमांडर मारे जा चुके है हालात ये हो गए है कि घातक और लंबी दूरी मिसालों से इस्राइल पर हमला करने का प्लैन पूरी तरह से तबा हो गया है दावा किया जा रहा है कि नसला के साथ साल इरान की आया जीसी का डिप्टी कमांडर अबार निलफो रूसन और हिजबुला के कम से कमांडर मौके पर ही मारे गए है हालात ये हो गए है कि हिजबुला के पास रॉकेट मिसाल डोन भरे पड़े हैं लेकिन कोई जाइल पर हमला करने का आदेज देने वाला नहीं बचा है इस्राइल ने गाजा जंग से सबक लेकर हिजबुला के खिलाब एक फॉर्मला खूब इस्तिमाल किया है जनरल मारो जंग जीतो कमांडर मारो को हराम मचाओ इस्राइल ने हिजबुला के टॉप कमांडरों को मार कर संगंटन के मनोवल को तोड़ कर रख दिया है इस्राइल ने सबसे पहले हिजबुला के अजीज यूनिट के कमांडर मुहमद नसर को धेर किया इसके बार नसंद यूनिक के कमांडर समी तालिव अब्दुल्ला को मार गिराया रॉकेट और मिसाल डिवीजन के कमांडर इबराहिम कुवेसी को बेरूत में मारा इसराइल पर रॉकेट बरसाने वाले कमांडर इबराहिम मोहमत को मार कर इसराइल ने हिजबुला के हवाई हमलों की जھंता को सीमित कर दिया इसके बार राजवान फोर्स के कमांडर इबराहिम अकील को मारा उससे पहले रड़निंदिंग यूनिट के प्रमुक फुहास शुकर को बेरूत में धेर किया इसराइल पर हमला हिजबुला के दक्षिनी फ्रेंट से हो रहा था सबसे पहले इसराइल ऐसी फ्रेंट के प्रमुक अली कराकी को मौत के घाट उतारा उसकी मौत की वज़ा से इसराइल पर हिजबुला के हमलों में भारी कमी आई इसके बाद कमांडर विस्तम अलतवील को मार गिराया राइड वान फोर्स को ट्रेंग देने वाले अबू हसन समीर को मौत की नीच सुलाया इसराइल पर निगरानी करने वाले एरियल यूनिक के कमांडर मौम्मद हुसेन को मारकर इसराइल ने संगटन की तागत को बेहत कमजور कर दिया 27 सितंबर को इसराइल ने बेरूत में हिजबुल्ला के सरगना हसन रसला को मार कर हिजबुल्ला की कमड बोड़ कर रख दी है अब ऐसे हालात में एरान क्या इसराइल से हिजबुल्ला चीफ की मौत का बदला लेने की हमद जुटावाएगा ये अपने आपने बड़ा सवाल है